सो, Arkhos अपना अंडरवर्ल्ड बॉस है और उसका कॉन्सेप्ट आज मैं बताऊंगा। तो जो क्रेडिट है वो जाता है एनर्जी वेलवेट को और निशान ब्रो को, जैसा हमेशा होता है। सो, ये अपना Arkhos है। फिर ये वाला निशान ब्रो ने बनाया है। ये थोड़ा अच्छा लग रहा है, सर पर टोपी वोपी है, नहीं तो फिर सर उसका पूरा हड्डी था चूहे वाला। सो, ये फर्स्ट यूनिक एबिलिटी इसमें है leader of the rat clan. इसमें है कि जो Arkhos है वो क्या करेगा कि जिस जितना उसके पास ज़्यादा शैडो एनर्जी रहेगा उसी हिसाब से उसका जो अटैक है वो इंक्रीज़ रहेगा और डिफेंस भी इंक्रीज़ रहेगा। फिर यहाँ पर सेकंड में है ग्रेजुअल अडेप्ट। इसमें है कि जो अपना हीरो है वो जैसे जैसे उसका हेल्थ जो है कम होते जाएगा वैसे वैसे उसका शैडो एनर्जी गेन का जो स्पीड है वो इंक्रीज़ होते जाएगा। सो, मुझे लगता है ये ज़्यादा कुछ स्पेशल नहीं है, लिखा हुआ है बस चार्ज अटैक्स, पर कुछ स्पेशल नहीं लग रहा है। ये है लीग ऑफ रैट्स। इसमें है कि जो अपना हीरो है वो चूहों का महाराजा है, तो चूहा लाल, ठीक है, चूहों का महाराजा है। सो बैटल में चूहा जितना भी है ना उसका मदद करेगा, कुछ बहुत सारा मदद करेगा शायद वो टैलेंट के थ्रू। तो चलिए देखते हैं कि क्या होता है। सो ये वाला इसका रेंज्ड वेपन है ये, ठीक है। इसका नाम है इटर्नल पॉइजन। इसमें है कि जो हीरो है वो फेंकेगा एक बॉटल सा कुछ हरा हरा बॉटल में कुछ होगा, वो फेंकेगा फेंकेगा तो एक एरिया क्रिएट कर देगा जहाँ पर अपोनेंट आएगा तो पॉइजन लग जाएगा उसमें पूरा, ठीक है। तो उस पॉइजन से वो क्या करेगा, अपोनेंट डैमेज लेगा, मतलब डायरेक्टली वो फेंकेगा तो अपोनेंट को पॉइजन नहीं लग जाएगा, मतलब एक छोटा सा फेंकेगा तो कुछ लिमिटेड एरिया है वहीं पर तक जाके वो रुक जाएगा और वहाँ पर ब्लास्ट हो जाएगा। फिर अपोनेंट वहाँ पर आएगा तब उसे कुछ होगा। सो, ये वाला इसका सैड एबिलिटी है, ये चूहों वाला है, तो देख लीजिए इसका कैसा होगा ये। देखा कैसे चूहे आवाज़ निकाल रहे थे। तो कुछ एनिमेशन में चेंजिंग हो सकता है और कुछ स्पीड में भी चेंज हो जाए, तो बस वेव यही होगा, ठीक है। सो, अब लेवल टू पर टैलेंट्स को देख लेते हैं। फर्स्ट में टफ बीस्ट। इसमें है कि जो अपना Arkhos है ना, यार Arkhos बोलता हूँ थोड़ा इरिटेटिंग लगता है, तो अब इसे मैं चूहा ही बोलूँगा, ठीक है। तो लेवल टू पर है, फर्स्ट में टफ बीस्ट। यहाँ पर है कि जो जो अपना चूहा है उसका डिफेंस इंक्रीज़ होता था शैडो एनर्जी इंक्रीज़ होने से, तो अब वो और होगा। फिर ऑप्शन में है कि वेनमस रैट है, इसमें भी वही है कि जो अपना चूहा है उसका अटैक डिफेंस दोनों इंक्रीज़ होता था ना, तो अब वो और ज़्यादा होगा, ठीक है। तो लेवल फोर पर फर्स्ट में है टफ अप पॉइजन। इसमें है कि जो अपना एरिया क्रिएट होता था ना, तो वो एरिया अब ज़्यादा देर तक बैटल फील्ड में रहेगा। फिर ऑप्शन में है इफेक्टिव पॉइजन। इसमें है कि जो अपना डैमेज है पॉइजनस इफेक्ट से वो इंक्रीज़ हो जाएगा। सो लेवल सिक्स पर फर्स्ट में है लॉयल रैट्स। इसमें है कि जो अपना चूहा है वो क्या करेगा, जब गिरेगा तो थोड़ा जो उसका जितना भी रैट्स है ना उसका थोड़ा सा लाइफ इंक्रीज़ कर देगा। वही वाला है जो टैलेंट में बताया था आपको, सॉरी जो यूनिक एबिलिटी में बताया था। फिर ऑप्शन में है हार्नेस्ड पावर, इसमें है कि जो अपना चूहा है जब वो गिरेगा तो उसका शैडो एनर्जी बार फुल हो जाएगा और वो जमा कर लेगा अपना रेड वेव यूज़ करने के लिए। सो लेवल एट पर फर्स्ट में है the toxic wave, इसमें है कि जो रेड वेव एबिलिटी यूज़ कर लेगा Shadow ability, तो वो एक पॉइजनस इफेक्ट छोड़ देगा अपोनेंट पर। फिर ऑप्शन में है इनटू the blood, इसमें है कि जब वो क्रिटिकल अटैक परफॉर्म करेगा तो वो भी एक पॉइजनस इफेक्ट छोड़ देगा अपोनेंट पर। सो, अब लास्ट में लेवल टेन पर, इसमें फर्स्ट में है the United clan, इसमें है कि जो अपना Shadow ability यूज़ करता था ना रेड वेव, तो उसका जो आप देखा था आपने कैसा एनिमेशन है, तो उसका जो हाइट है और इंक्रीज़ हो जाएगा। फिर ऑप्शन में है the ragging clan, इसमें है कि जो रेड वेव का स्टार्टिंग है वो फास्टर हो जाएगा। सो, मैं बताना भूल गया, इसका जो फैक्शन है वो होगा डायनेस्टिक और वेपन होगा स्टिंग। सो, अब बाय बाय और नेक्स्ट के लिए रेडी रहिए।